तब वहां पर जनस्थान की निवासी शूर्पणखा नाम की विरूपी राक्षसी जो कि कामरूपिणी थी, उनको श्री राम जी ने देखा। तब शूर्पणखा के वचन सुनकर राक्षसगण श्री राम पर आक्रमण के लिए गए। उनमें खर, त्रिशिरस एवं दूषण जैसे राक्षस भी थे। श्री राम ने उन जनस्थान के निवासियों और जो राक्षस उनसे युद्ध करने आए थे उनको मार दिया। श्री रामचंद्र जी ने रावण के कुटुंब में चौदह हजार राक्षसों का संहार किया। इस वार्ता को सुनने पर रावण क्रोध से मूर्छित हो गया। उसके पश्चात रावण मारीच नाम के राक्षस का सहाय लेने पहुंचा। तब मारीच ने रावण से कहा।